Hi everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम मनदीप है और आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया end to end deep learning का PROJECT लेके आया हूँ। जैसा आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये एक fashion recommendation system है और आज की वीडियो में हम हमेशा की तरह सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे। हम dataset के बारे में बात करेंगे, जुपिटर नोटबुक के बारे में बात करेंगे, उसके बाद कैसे हमने बैक एंड बनाया है, कैसे फ्रंट एंड बनाया है, बैक एंड की एपीआई टेस्टिंग कैसे करी है और जो है दोनों को इंटीग्रेट कैसे किया है, ये सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। अगर आप इस PROJECT को अपने किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि आप अपने किसी कॉलेज असाइनमेंट के लिए या फिर जो है अपने फाइनल सेमेस्टर के सबमिशन, प्रोजेक्ट सबमिशन के लिए, या फिर किसी प्रोफेशनल या पर्सनल लर्निंग के लिए आप इसको यूज़ करना चाहते हैं, तो आप मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर अभी आपकी स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है, आप मेरे साथ WhatsApp कर सकते हैं, मैं and I can help you with the source code. और जैसा आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये एक fashion recommendation system है। ये एक recommendation system आज के टाइम पे बहुत ही एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है। आप सभी ने जो है Myntra या फिर जितनी भी ऑनलाइन ऐप्स है या फिर मूवी स्ट्रीमिंग ऐप्स हैं या फिर डिजिटल ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, हर चीज़ के ऊपर जो है आप रिकमेंडेड आइटम्स हमेशा पाते हैं। जैसे कि आप Myntra के ऊपर आप कोई चीज़ शॉप करते हैं, उसके नीचे उसके सिमिलर आइटम या रिकमेंडेड आइटम रहते हैं। ऐसे ही नेटफ्लिक्स के ऊपर मूवीज़ रहती हैं या फिर हॉटस्टार या फिर अमेजोन के ऊपर हर जगह आपको जो है रिकमेंडेड आइटम्स रहते हैं। सो ये बेसिकली ये कैसे काम करता है, ये डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं, या फिर या तो ये सिमिलरिटी स्कोर के उसके ऊपर काम करता है या कोसाइन सिमिलरिटी बेसिकली हम निकालते हैं। तो डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स के ऊपर आप इसको जो है डिजाइन कर सकते हैं इस सिस्टम को जो है। तो चलिए सबसे पहले हम डेमो की बात करते हैं। जैसा आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मैं अभी इसको जो है रिफ्रेश कर देता हूँ। देखने में यह बहुत ही सिंपल रखा है मैंने, क्योंकि लेकिन एक्चुअल में इसके पीछे बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट काम करता है। जैसा आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, मैं अभी आपको एक डेमो करके दिखाता हूँ। यहाँ से जो है आप कोई भी एक जो इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं। ये बेसिकली ये करता क्या है, ये किसी भी एक रिस्पेक्टिव फैशन आइटम की इमेज के विद रिस्पेक्ट में आपको जो है पाँच रिकमेंडेड आइटम्स दे देगा। तो जैसे कि आप मेरी स्क्रीन देख पा रहे हैं, मैं यहाँ से कोई भी एक इमेज अगर सेलेक्ट करता हूँ, लेट्स से मैंने एक ये स्पोर्ट्स शूज की इमेज सेलेक्ट करी है and I want to get the recommended items for this particular sports shoes. So when I click on the submit, so I will see कि यहाँ पे जो है मेरे पास जो है डिफरेंट रिकमेंडेड आइटम्स आ गए हैं, जो कि सारे स्पोर्ट्स शूज हैं। मे बी उनका कलर डिफरेंट है या उनकी कंपनी डिफरेंट है, but those are very similar to this particular product. यहाँ पे मैंने एक वॉच ली है एंड लेट्स सी इस वॉच के विद रिस्पेक्ट के रिकमेंडेड आइटम्स आ गए हैं, जैसे ये डिफरेंट टाइप की वॉचेज हैं। सो, आप जैसे देख पा रहे हैं, ये जितना सिंपल लग रहा है उतना सिंपल है नहीं। तो चलिए अब हम नेक्स्ट चीज़ के बारे में बा, बा, बात करते हैं, वो है हमारा dataset.
data set हमारा जो है यहाँ पे अगर मैं आपको यहाँ पे मेरा जो है डेटा है, ये मेरे पूरे प्रोजेक्ट का फोल्डर स्ट्रक्चर है। यहाँ पे डेटा है, डेटा में हमारे पास एक सी एस वी फाइल है जहाँ पे मैपिंग्स हैं और यहाँ पे ये सारी इमेजेस हैं जो कि डिफरेंट टाइप्स के आइटम्स की, जैसे टी शर्ट्स की, वॉचेज की, टाइज की। There are many many images, thousands of images, वो डिफरेंट टाइप के फैशन आइटम्स हैं, वो सारे फैशन आइटम ही हैं और यहाँ पे उनकी एक्चुअल मैपिंग है। सो, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ID ID represents the basically name of the image. So basically जैसे यहाँ पे फिफ्टीन नाइनटीन सेवन जीरो को मैं अगर मेरे उसमें इमेजेस में सर्च करूँगा तो वो मेरी एक जो है navy blue top T shirts होगी। तो जैसे मैं यहाँ पे अगर सर्च करता हूँ, यहाँ पे आप जैसे देख पा रहे हैं एक नेवी ब्लू टी शर्ट है या शर्ट है जो भी है, यहाँ पे उसका नेम दिया हुआ है, ब्लू शर्ट है एक्चुअली, यहाँ पे शर्ट है टॉप वेयर में है और उसकी कैटेगरी यहाँ पे जेंडर मैन के लिए है, मास्टर कैटेगरी अपैरल है, सब कैटेगरी टॉप वियर है और आर्टिकल टाइप शर्ट है, नेवी ब्लू है, सीजन और ईयर जो है कैजुअल, डिफरेंट डिटेल्स जो हैं उस पर्टिकुलर आइटम्स की। सो बेसिकली यहाँ पे जो आईडी कॉलम है वो ये रिप्रेजेंट करता है कि उस इमेज का क्या नाम है। सो, यहाँ पे उन इमेज की आईडीज का एक मैपिंग बनाई गई है। ठीक है, ये हमारा dataset है। उसके बाद हम बात करते हैं, यहाँ पे आ जाते हैं मेरे इसके विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर मैंने पूरे रूट फोल्डर को ही इंपोर्ट कर रखा है। तो यहाँ से मैं आपको सारी चीज़ों का वॉक थ्रू करवा देता हूँ। सबसे पहले जैसा हम बात करेंगे डेटा की मैंने बात कर ली, उसके बाद डेटा कुछ नहीं है, सिंपल है। आप ऐसे समझ लीजिए एक फोल्डर में बहुत सारी इमेजेस पड़ी हैं फैशन की, दूस एक सी एस वी फाइल में उन इमेजेस की मैपिंग है। मैपिंग इन द सेंस कि कौन सी आईडी की क्या डिटेल है, लेट से वो कौन सा आइटम है, किस कैटेगरी का है, उसकी सब कैटेगरी क्या है एंड अदर डिटेल्स। ठीक है, उसके बाद हम यहाँ पे जल्दी से हम बात कर लेते हैं अपनी जुपिटर नोटबुक की। जुपिटर नोटबुक को भी मैंने यहीं पे इंपोर्ट कर रखा है, तो मैं यहाँ पे आपको एक वॉक थ्रू करवाऊंगा जुपिटर नोटबुक में कहाँ पे क्या किया हुआ है और कैसे जो है बेसिकली हमने रिकमेंडेशंस, जो अपना रिकमेंडेशन सिस्टम है वो बनाया है। यहाँ पे हमने जो है सबसे पहले जैसा आप देख पा रहे हैं, ये सबसे इस पहली सेल में सबसे पहले जो है जो रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज हैं उनको इंपोर्ट किया है। उसके बाद हम डेटा प्रिपरेशन के ऊपर आ जाते हैं। यहाँ पे मैंने सिंपल जो है अपने डेटा का पाथ दिया है और I am just simply checking कि उस डेटा के अंदर है क्या क्या। जैसा मैंने बताया था एक इमेजेस का फोल्डर है और एक styles dot C S V है जो कि सारी इमेजेस की एक मैपिंग रखती है। उसके बाद कुछ सैंपल इमेजेस अगर मुझे प्लॉट करनी है तो मैंने यहाँ पे कुछ सैंपल इमेजेस जो है प्लॉट करी हैं, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं डिफरेंट फैशन आइटम्स हैं। ये कुछ नहीं है, जस्ट टू चेक कि हाँ हम हम जो है डेटा सही से रीड कर पा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है एक डेटा फ्रेम बनाया है। इस डेटा फ्रेम में हम क्या कर रहे हैं कि सिक्स थाउजेंड प्रोडक्ट्स को रीड किया and we are dropping the bad lines. कुछ बैड लाइंस हैं उनको जो है हम ड्रॉप कर रहे हैं। यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं error bad lines is equal to false, ये एक पैरामीटर होता है P D dot read C S V के फ़ंक्शन के अंदर और मेथड के अंदर। हम इसको फॉल्स कर देते हैं तो मतलब कि उनको बैड लाइंस के ऊपर ये हम फिर हमें एरर नहीं देगा। ठीक है, यहाँ पे हमने उसको डेटा फ्रेम बना लिया और हमारे डेटा फ्रेम के ऊपर हमने एक अप्लाई मेथड यूज किया है, मतलब एक लैम्डा मेथड अप्लाई किया है। तो जो हमारी स्ट्रिंग बेसिकली हमने एक आईडी कॉलम बनाया, make image column contains ID dot JPG. उसके बाद जैसे हम यहाँ पे अगर आते हैं और इसको रीड करते हैं तो हमने एक इमेज कॉलम बना लिया है, जैसे यहाँ पे देखो, और उस इमेज कॉलम के अंदर I D dot J P G हमने लिखवा दिया है। सो बेसिकली ये हमारी फाइल का नाम, ठीक है। तो ये वो डेटा फ्रेम है जो हमने सी एस वी से रीड किया है और उसमें हमने एक नया कॉलम अपेंड कर दिया है यूजिंग दिस आईडी, और हमने एक नया कॉलम बना लिया। उसके बाद यहाँ पे हम जो है डिफरेंट हमारे जो आइटम्स है, डिफरेंट आर्टिकल टाइप्स है, आर्टिकल टाइप हमारा एक कॉलम था। यहाँ पे अगर आपने नोटिस किया हो तो ये हमारा आर्टिकल टाइप कॉलम है जो कि बताता है कि वो किस टाइप का आर्टिकल है। इस कॉलम का यूज करके we are kind of printing the categories into, into in form of bar. So जैसे कि हमने यहाँ पे अपने article type dot value counts dot sort values and then plot and how kind of bar H. So basically हम यहाँ पे उनकी बेसिकली uh, प्रिंट कर रहे हैं कि कौन से आइटम सबसे ज़्यादा है, कौन से आइटम। सो यहाँ पे हमने उसको एक सिंपल प्लॉट बनाया है, एच बार प्लॉट बोलते हैं इसको। यहाँ पे जो टी शर्ट्स हमारी सबसे ज़्यादा हैं, उसके बाद शर्ट है, उसके बाद कैजुअल शूज़ हैं, उसके बाद वॉचेज हैं, उसके बाद स्पोर्ट्स शूज़ एंड बाकी बहुत सारी चीज़ें। ठीक है, ये हमारी डिफरेंट कैटेगरीज है। उसके बाद हम आ जाते हैं मॉडल और गेटिंग इमेज एम्बेडिंग्स। सो ये हमारा जो आज का रिकमेंडेशन इंजन है, ये एम्बेडिंग्स के कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर काम करता है। एम्बेडिंग्स अगर मैं बहुत ही सिंपल सरल भाषा में बताऊं तो एम्बेडिंग्स होती है हमारी किसी पर्टिकुलर इमेज को हम अगर नंबर की फॉर्म में किसी एक तरीके से अगर नंबर की फॉर्म में ले आते हैं और वो हमारी एम्बेडिंग्स होती है। एम्बेडिंग्स मतलब कुछ सर्टेन पैरामीटर होते हैं और सर्टेन एट्रीब्यूट्स होते हैं, उनके बेसिस के ऊपर इमेज को हम अपने न्यूमेरिकल फॉर्म में लेके आते हैं। ठीक है, सो यहाँ पे हमने अपनी इमेज की विड्थ, हाइट और चैनल्स, मतलब हमने चैनल मतलब आर जी बी थ्री चैनल होते हैं कलर्ड इमेजेस के अंदर, और हमने अपनी इमेज की विड्थ और हाइट जो है स्पेसिफाई कर दी। यहाँ से हम मॉडल का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, VGG16 model का हम यूज़ करेंगे। तो VGG16 model is specifically trained for uh, classification task of images. So basically इसलिए हम जो है यहाँ पे VGG model का यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने कुछ हेल्पर फंक्शंस लिखे हैं, जैसे कि ये वाला फंक्शन जो है हमें return the path of the images, मतलब ये एक पूरा कंप्लीट पाथ बना के देगा। उसके बाद ये एक प्रेडिक्ट का फंक्शन बनाया है जिसमें हम मॉडल और इमेज नेम पास करते हैं और उस इमेज नेम के बेस पे हम इमेज की पूरा जो पाथ बनाते हैं और उसको रीशेप करते हैं। उसके बाद उसको एरे में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद एक्सपेंड डिम्स का फंक्शन अप्लाई करते हैं, उसके बाद इनपुट प्री प्री प्रोसेस करते हैं उसको, उसके बाद जो है उसको हम मॉडल को प्रेडिक्ट करने के लिए देते हैं। ये एक फंक्शन है, ये आगे जाके यूज होगा। सो यहाँ पे हमने उनको जो है उन फंक्शन को जो कि आगे जाके यूज होंगे हमने उनको वो किया, डिफाइन किया हुआ है। उसके बाद गेट एम्बेडिंग्स एक फंक्शन है। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि हम जितनी सारी इमेजेस हैं उनकी एम्बेडिंग्स निकाल रहे हैं। एम्बेडिंग्स में जैसा मैंने आपको बताया था, अगर आपको नहीं पता है एम्बेडिंग्स के बारे में, आ, सरल भाषा में जैसा मैंने आपको बताया था, embeddings are numerical form of an image based on certain input, uh, based on certain attributes. Okay, so आप ऐसे समझ लीजिए कि आपको कोई एक इमेज दी गई है और कुछ सर्टेन पैरामीटर के बेस पे हर पैरामीटर के विद रिस्पेक्ट उस इमेज की एक कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू होगी और उसको हम एम्बेडिंग्स बोलते हैं। ठीक है, तो अगर आप इससे, अगर ये चीज़, आई एम श्योर ये एम्बेडिंग्स बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आई है तो आप गूगल कर सकते हैं और अच्छे से पहले ही इसके बारे में पता कर सकते हैं कि एम्बेडिंग क्या काम करता है, किस लिए होता है। Then you can come back to this video. उसके बाद यहाँ से हमने एक फंक्शन बनाया कि जहाँ जिसकी हेल्प से हम एम्बेडिंग्स गेट करेंगे सारी इमेजेस के लिए। सो, यहाँ पे हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, जो भी हम डेटा फ्रेम पास कर रहे हैं उसकी एक कॉपी बना रहे हैं और उसके ऊपर हम एक लैम्डा फंक्शन अप्लाई कर रहे हैं। कौन सा लैम्डा फंक्शन? प्रेडिक्ट वाला जो हमने ऊपर बनाया था। ठीक है, उससे हमें एम्बेडिंग्स मिल रही है और एम्बेडिंग्स को यहाँ पे हम पी डी डॉट सी एक अप्लाई करते हैं, उसके बाद P D dot series apply करते हैं और यहाँ से हम एम्बेडिंग्स गेट करके उनको रिटर्न करते हैं। ठीक है, यहाँ पे इस फंक्शन को कॉल किया है। यहाँ पे जो हमारा स्टाइल डी एफ जो स्टार्टिंग में जो हमने डेटा फ्रेम का ऑब्जेक्ट बनाया था वो पास किया है और मॉडल का ऑब्जेक्ट पास कर दिया। तो ये हमें एक एम्बेडिंग्स का नया डेटा फ्रेम का नया डेटा फ्रेम दे देगा या डेटा फ्रेम का ऑब्जेक्ट दे देगा, ऐसा भी बोल सकते हैं। उसके बाद जैसे आप देखेंगे बहुत सारी इमेजेज हैं, उन सब इमेजेस की एम्बेडिंग्स बनाई हैं और ये बता रहा है कि कौन सी इमेज के, मतलब एक पर्टिकुलर इमेज के लिए आ, कितना टाइम लिया है उसने, जैसे, ठीक है, एम्बेडिंग्स बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमने बहुत सारी एम्बेडिंग्स बना ली हैं, उन सारे सारे ही जितनी इमेजेस थे उन सब की एम्बेडिंग्स बना लिए। और जैसे कि अगर मैं आपको दिखाऊं, एम्बेडिंग्स कुछ ऐसी दिखती है, D F embeddings dot head, तो एक कोई एम्बेडिंग ऐसी दिख रही है। अब ये zero one two three four five six seven, ये कुछ आप ऐसा समझ लीजिए यहाँ पे पाँच सौ बारह कॉलम है, यानी कि इन ये 512 डिफरेंट एट्रीब्यूट है, ठीक है, अभी के लिए। और हर एट्रीब्यूट की एक पर्टिकुलर इमेज की क्या वैल्यू है। लेट्स से ज़ीरो एट्रीब्यूट के लिए उसकी वैल्यू ज़ीरो है, वन एट्रीब्यूट के लिए भी ज़ीरो है, टू के लिए भी ये है, एंड लेट्स से थ्री के लिए ज़ीरो है, फोर के लिए ये है, zero point one four four five nine zero. ऐसे ही हर इमेज की हर पर्टिकुलर कॉलम या एट्रीब्यूट के लिए एक डिफरेंट वैल्यू होगी। तो आप इसको एक इमेज समझ सकते हैं, एक रो यहाँ पे एक एक इमेज को रिप्रेजेंट कर रही है। The difference is only it is in the form of numbers, ठीक है। तो उसके बाद जो है हमने सबकी एम्बेडिंग्स गेट कर ली सारी इमेजेस की। उसके बाद जो है हमारा काम काफ़ी आसान हो गया है। यहाँ पे हमने एक बार आ, किसी एक पर्टिकुलर इमेज को प्लॉट किया है। उसके बाद हमने जो है यहाँ पे उसके आ, जो हमने प्रेडिक्ट हमारा फंक्शन था उसको उसका यूज़ करके उस इमेज की प्रेडिक्शंस जो आई थी वो निकाली। और उसके बाद जो हम उस सैंपल इमेज की बेसिकली उसको एक डेटा फ्रेम ऑब्जेक्ट में लेके आए हैं। और बेसिकली हमने क्या किया है कि जो हमारी सैंपल इमेज जिसको जिसके विद रिस्पेक्ट में हम रिकमेंडेशंस निकालना चाह रहे हैं, हम उसकी एम्बेडिंग्स देंगे और सारी इमेजेस की एम्बेडिंग्स देंगे। तो हमारा ये लीनियर कर्नल फंक्शन क्या करेगा, हर उस उस पर्टिकुलर इमेज की हर दूसरी एम्बेडिंग्स के विद रिस्पेक्ट में सिमिलरिटी स्कोर कैलकुलेट करेगा कि वो एक दूसरे के कितने सिमिलर हैं बेस्ड ऑन सर्टेन कैलकुलेशंस, और वो फिर सारी जो सिमिलरिटी स्कोर हमें दे देगा। फिर हम क्या कर रहे हैं कि हम टॉप फाइव सिमिलरिटीज निकाल रहे हैं, क्योंकि हम पांच रिकमेंडेशन पांच एक आइटम के विद रिस्पेक्ट में पांच पांच आइटम रिकमेंड करना चाह रहे हैं तो हम पांच निकालेंगे, दस निकालना चाह रहे हैं तो दस निकालेंगे। सो हम क्या कर रहे हैं कि जैसे यहाँ पे अब गेट सिमिलरिटी का एक हमने अलग से फंक्शन बना लिया, वहाँ पे हमने सबसे पहले लेट से हमने ये इमेज दी और प्रेडिक्ट से हमने उसकी प्रेडिक्शंस निकाल ली, उसको फिर हमने डेटा फ्रेम में आ, उसको हमने डेटा फ्रेम के फॉर्म में ले आए, और ये भी हमारी एक एम्बेडिंग है और जो ये हमारी डीएफ एम्बेडिंग जो सारी इमेजेस की एम्बेडिंग है, और यहाँ से हम सैंपल सिमिलरिटी निकाल के वो रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ये एक और फंक्शन है सिम नॉर्मलाइज सिमिलरिटी का। बेसिकली हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि सिमिलरिटीज को नॉर्मलाइज कर रहे हैं, मतलब कि डिफरेंट स्केल पे डिफरेंट वैल्यूज हो सकती हैं, लेकिन हम यहाँ पे एक नॉर्मलाइजेशन का कॉन्सेप्ट होता है वो अप्लाई कर रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे आके फिर नेक्स्ट दिखाता हूँ कि रिकमेंडेशंस हम कैसे गेट कर रहे हैं। यहाँ पे हम एक डेटा फ्रेम पास करेंगे, ये एक फंक्शन है जो कि हमें रिकमेंडेशन देगा to return the top five most similar products. यहाँ पे हम डेटा फ्रेम दे रहे हैं। दूसरा यहाँ पे हम जिस इमेज के लिए हमें रिकमेंडेशंस निकालनी है उसकी सिमिलरिटी देंगे। मतलब कि एक यहाँ पे डेटा फ्रेम होगा जो कि सारी इमेजेस की वो रखेगा एम्बेडिंग्स, और यहाँ पे जिसके विद रिस्पेक्ट हमें निकालनी है वो सिमिलरिटी होंगी। यहाँ पे हम सबसे पहले सिमिलरिटी स्कोर कर वो कर रहे हैं, get the pair wise similarity score of all the clothes and then we are sorting them and then we are getting the score of five most similar. उसके बाद सॉर्ट करने के बाद हम जो है सबसे ऊपर वाले पाँच स्कोर्स निकाल रहे हैं और फिर हम उन पाँच स्कोर का इंडेक्स निकाल रहे हैं कि वो आइटम का इंडेक्स क्या है हमारे डेटा फ्रेम के अंदर, एंड फिर हम उसको उस इमेज को जो है रिटर्न कर रहे हैं। ठीक है, तो जैसे अब ये एक फंक्शन है जो डिफाइन किया गया है और यहाँ पे उसको कॉल किया है, जैसे गेट रिकमेंडेशन, यहाँ पे मैंने स्टाइल्स दिया दिया और यहाँ पे सैंपल्स सिमिलरिटी नॉर्म, ये वाली जो हमने ऊपर जो एक नॉर्मल नॉर्मलाइज सिमिलरिटी जो निकाली थी उसको हम पास कर रहे हैं। किसकी थी वो सिमिलरिटी? वो सिमिलरिटी थी हमारी इसकी, ये जो हमारा जो स्पोर्ट्स शूज है इसकी सिमिलरिटी थी। तो हम इस स्पोर्ट्स शूज के विद रिस्पेक्ट में अपनी रिकमेंडेशंस निकाल रहे हैं। तो जैसे यहाँ पे आप देखेंगे ये वाला फंक्शन जैसे ही कॉल होगा ये मुझे रिकमेंडेशन देगा, उस रिकमेंडेशन को मैं लिस्ट की फॉर्म में ला के उसको फिर मैं यहाँ पे उन इमेजेस को प्लॉट कर रहा हूँ। तो जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, these are my recommended items for the given image. तो ये मेरा जुपिटर नोटबुक था। उसके बाद मैं आ जाता हूँ बैकएंड के कोड के ऊपर। बैकएंड का कोड भी most of the code similar ही है क्योंकि सेम सेम स्टेप्स हमें यहाँ पे भी परफॉर्म करने हैं। बट जुपिटर नोटबुक ऐसा होता है कि वो आपका एक प्लेग्राउंड होता है, आप वहाँ पे मॉडल को ट्रेन कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, डिफरेंट चीज़ें कर सकते हैं। जब आप ये सारी चीज़ें कर लेते हैं देन एक्चुअली फिर आपको जो है बैकएंड लिखना होता है। तो यहाँ पे भी सिंपल वही है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने इंपोर्ट किया है, ये मेरा बैकएंड का कोड है। उसके बाद यहाँ पे Flask का ऑब्जेक्ट बनाया है, यहाँ पे कुछ पाथ्स के वेरिएबल डिफाइन किए हैं। उसके बाद यहाँ पे जैसा हमने वहाँ पे इमेज के विड्थ, हाइट और चैनल डिस्क्राइब किए थे या डिफाइन किए थे, वो वैसे ही यहाँ पे वो किए। यहाँ पे फिर हम मॉडल का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं। मॉडल का ऑब्जेक्ट बनाने के बाद ये कुछ हेल्पर फंक्शन है इमेज पाथ गेट करने के लिए, प्रेडिक्ट करने के लिए, एम्बेडिंग्स गेट करने के लिए और सिमिलरिटीज गेट करने के लिए, सिमिलरिटी को नॉर्मलाइज करने के लिए और रिकमेंडेशन को गेट करने के लिए। ये सारे वही फंक्शन हैं जो कि हमारे जुपिटर नोटबुक में थे। उसके बाद मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, ये स्लैश एपीआई, ये एक मेरी एपीआई एंड पॉइंट है, स्लैश एट दिस हम अपना होम पे, इस पे हम होम फंक्शन कॉल होगा और यहाँ पे index dot H T M L को रेंडर कर देंगे इस एपीआई की कॉल पे। दूसरी एपीआई हमारी गेट रिकमेंडेशन की है, ये यहाँ पे हम जो है गेट रिकमेंडेशन वाला फंक्शन कॉल करेंगे। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, हम रिक्वेस्ट से जो मतलब कि जब हम रिक्वेस्ट करेंगे, मतलब फ्रंट एंड से रिक्वेस्ट आएगी, एपीआई रिक्वेस्ट, वहाँ वो हमें एक इमेज देगा। उस इमेज को हम गेट कर रहे हैं और उस इमेज को फॉर द टाइम बीइंग हम अपने स्टैटिक फोल्डर में सेव कर लेते हैं टेम्प के नाम से, मतलब जिसकी जिसके लिए हमें रिकमेंडेशंस निकालनी है जो यूज़र ने हमें दी है, ठीक है। उसके बाद हम जो है यहाँ पे सबसे पहले सिमिलरिटी निकालते हैं, जो हमने जो इमेज यहाँ से निकाली थी उस वो इमेज देके और मॉडल का ऑब्जेक्ट देके यहाँ से हम सिमिलरिटी निकाल लेते हैं और फिर उसको नॉर्मलाइज कर लेते हैं उस सिमिलरिटी को। यहाँ पे हमारे पास नॉर्मलाइज्ड सिमिलरिटीज आ जाती हैं और यहाँ पे एक स्टाइल डीएफ है, ये जो है ये हमारा डेटा फ्रेम है उसका जो कि हमारी एम्बेडिंग्स थी, बेसिकली जो हमारा डेटा फ्रेम था, ठीक है, जो जिसके अंदर सारा जो हमने स्टार्टिंग में ही रीड किया था। उसके बाद यहाँ पे हम रिकमेंडेशन गेट कर रहे हैं और रिकमेंडेशन को हम टू लिस्ट में कन्वर्ट करके हम यहाँ पे उन इमेजेस का सिर्फ पाथ रिटर्न कर रहे हैं। तो जैसे मैं अगर आपको यहाँ पे दिखाऊं, ये मेरी एक एपीआई है और इस एपीआई को हमने पोस्टमैन के थ्रू यहाँ पे टेस्ट किया था, तो उसका इसका जो है रिस्पॉन्स कुछ ऐसा आता है। जैसे यहाँ पे आपको पोस्टमैन के अंदर जाना है, पोस्टमैन में आप इसका ये मेरा सर्वर का यूआरएल है और ये मेरा एपीआई रेस्ट एंड पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ से एक इमेज दे रहा हूँ, इमेज में मैं यहाँ से कोई भी इमेज सेलेक्ट कर सकता हूँ। लेट से कोई भी एक रैंडम इमेज अभी के लिए मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये मैंने एक इमेज यहाँ पे सेलेक्ट कर ली और जैसे ही मैं यहाँ पे सेंड दूंगा तो यहाँ पे मेरा इस एपीआई का रिस्पॉन्स आ जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अब मैं यहाँ से अगर सेंड करता हूँ तो यहाँ पे आप देखिए इस पर्टिकुलर, मतलब कि इस पर्टिकुलर इमेज के लिए उसने ये वाली इमेजेस का पाथ दे दिया है। हम पाथ दे रहे हैं और इन इस पाथ का यूज करके फ्रंट एंड पे हम इमेजेस को डिस्प्ले कर देते हैं। यहाँ पे पांच पाथ दिए हैं उसने, जैसे आप देख पा रहे हैं, एक दो, मतलब पांच पाथ दिए हैं, आप इसको बाद में भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये मेरा बैकएंड हो गया। फ्रंट एंड पे जल्दी से हम बात कर लेते हैं, ज़्यादा कुछ है नहीं। फ्रंट एंड में ये वाला पार्ट जो है हमारा, जो हेड में यहाँ पे स्टाइल स्टाइलिंग डाली हुई है। उसके बाद यहाँ पे आ जाते हैं बॉडी में, जो कि हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हाँ, JavaScript के कोड के बारे में बात कर रहा हूँ क्योंकि बाकी का HTML और CSS डिज़ाइनिंग और स्टाइलिंग के लिए है, उसको वो उतना ज़्यादा रेलेवेंट नहीं है। ये हमारा एक फंक्शन है प्रीव्यू इमेज का। तो ये फंक्शन क्या करता है, जैसे ही हम यूज़र कोई इमेज अपलोड करता है वो उसका एक प्रीव्यू दिखा देता है। तो ये वो वाला फंक्शन है जो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में डेमो में ही दिखाया था, दिस ये प्रीव्यू दिखाने वाला फंक्शन ये वाला है, ठीक है। उसके बाद जो है हमारा एक सबमिट इमेज का फंक्शन है जो कि हमारा कॉल करता है गेट recommendation API end point को। ठीक है, यहाँ पे हम जो इमेज अपेंड करते हैं उस इमेज को हम भेजते हैं और यहाँ पे हम एपीआई कॉल करते हैं। अगर हमारा स्टेटस 200 आता है तो हम पास कर लेते हैं रिस्पॉन्स को, नहीं आता है तो हम एरर दे देते हैं। और यहाँ पे जो हम पास करने के बाद जो है ये वाला फंक्शन कॉल करते हैं, डिस्प्ले रिकमेंडेड इमेजेस। ये वाला फंक्शन जो है उनको रिकमेंड, जो हमारी रिकमेंडेड इमेजेस आई हैं उनका पाथ आया है उसको यहाँ पे डिस्प्ले करते हैं। तो ये ये वाला फंक्शन वही वाला है कि हम हर इमेज के लिए एक डिव क्रिएट करते हैं और एक्स्ट्रा की थोड़ी स्टाइलिंग है और फिर उसको चाइल्ड अपेंड करके वहाँ पे उस इमेज को जो है हम दिखाते हैं। तो ये वो वाला फंक्शन है, सिंपल सा ही है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। और यहाँ पे एम्बेडिंग्स डॉट पिकल ये जो है हमने आ, क्योंकि जब आप फर्स्ट टाइम आप जब अपने कोड को रन करेंगे तो ये वाला बैकएंड वाला कोड जो है एम्बेडिंग्स निकालने लग जाएगा, तो आपको वो बार बार निकालने की ज़रूरत नहीं है। ये मैंने ऑलरेडी एम्बेडिंग्स निकाल के पिकल की फॉर्म में रख दिए हैं। उसके बाद यहाँ से हमारा जो अगेन फिर से एक डेमो करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो है हमारा लेट से हम किसी कोई एक सर्टेन रैंडम आइटम उठा लेते हैं। लेट से मैं एक ये रैंडम टी शर्ट ही उठाता हूँ और इसके लिए अगर मुझे वो चाहिए तो आप जैसे देख पा रहे हैं मोस्टली टॉप वी जो हमारे टॉप वियर हैं वो ही इसने रिकमेंड किए हैं तो इस टी शर्ट या शर्ट के अकॉर्डिंग। एक्चुअली ये इमेजेस का साइज़ बहुत कम है, सो दैट्स वाई वो थोड़ी सी स्मॉल साइज़ में ही आपको दिख रही है। अगर मैं इनको जूम भी करता हूँ तो इनके पिक्सल जो हैं पिक्सल जो हैं बेसिकली डिस्टॉर्ट हो जाएंगे और इमेज अच्छे से क्लियर नहीं होगी। So that's why I have not zoomed these images. उसके बाद जो है हमने आ, उसके बाद जो है हमने फ्रंट एंड की बात कर ली, बैक एंड की बात कर ली, एपीआई को कैसे टेस्ट किया है, डेमो हमने कर लिया है और ये सारी चीज़ें हमने कर ली हैं। आई थिंक हमने सारी चीज़ें कवर कर ली हैं। अगर अगेन मैं आपसे again I want to say कि अगर आप इस प्रोजेक्ट को अपने किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं। I would be able to help you with the source code. And uh, if you have not liked or subscribed my channel, please like it, subscribe it. It will be really helpful for you. अगर आप जेन्युइनली ए I am L से रिलेटेड कोई चीज़ें, नई नई चीज़ें सीखना चाहते हैं। Till the next video, that's all for this video. Till the next video, bye bye, take care.